हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जो MidcapStocks होते हैं उनमें रिटर्न मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं, वो भी सेफ्टी के साथ। जी हाँ दोस्तों, सेफ्टी क्यों कह रहा हूं, क्योंकि जो स्मॉल कैप स्टॉक्स हैं उनके अंदर भी ग्रोथ के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं, पर उनके अंदर रिस्क बहुत ज्यादा रहता है, सेफ्टी कम रहती है। और MidcapStocks ऐसे होते हैं जिनके अंदर ग्रोथ के चांसेस भी होते हैं और सेफ्टी ज्यादा रहती है स्मॉल कैप स्टॉक्स से। और उसके अलावा लार्ज कैप स्टॉक्स से कंपेयर करें, उनमें सेफ्टी तो बहुत ज्यादा होती है पर रिटर्न मिलने के चांसेस सबसे कम होते हैं। तो इसीलिए MidcapStocks में ग्रोथ के साथ साथ रिस्क भी बहुत कम होता है। तो अब आप कहेंगे कि ऐसे क्वालिटी MidcapStocks हमें कहां मिल पाएंगे, और MidcapStocks का पूरा Portfolio मिलना भी काफी मुश्किल होता है। तो ये पॉसिबल हो पाएगा Bajaj Allianz लाइफ के MidcapIndexFund से। Bajaj Allianz जो कि लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर काफी जाना माना और लीडिंग ब्रांड है। तो ये MidcapIndexFund एक नया NFO है, मतलब न्यू फंड ऑफर, जिसके अंदर पूरे 150 Midcap Stocks के अंदर इन्वेस्टमेंट होगा। और ये NFO मतलब न्यू फंड ऑफर 15 नवंबर को ओपन हो चुका है और इस NFO में अप्लाई करने के लिए 28 नवंबर लास्ट डेट है। इसकी जानकारी मैं पहले भी आपको दे चुका हूं। तो अब 28 नवंबर लास्ट डेट है, तो कुछ ज्यादा दिन नहीं बचे हैं, सिर्फ 4 से 5 दिन ही बचे हैं इस NFO में अप्लाई करने के लिए। और इसकी स्टार्टिंग NAV मतलब नेट एसेट वैल्यू सिर्फ 10 रुपए है। और यहां पर आप investment as low as 2000 rupees per month से स्टार्ट कर सकते हैं। और निफ्टी मिड कैप 150 पूरा एक इंडेक्स है जिसके अंदर 150 MidcapStocks का पूरा Portfolio है। और अगर इसको कंपेयर करें निफ्टी 50 से, तो निफ्टी 50 के अंदर 50 लार्ज कैप स्टॉक्स होते हैं। तो दोनों इंडेक्स के अगर रिटर्न को कंपेयर करें, मतलब पिछले 5 से 10 सालों में इन दोनों ने कितना रिटर्न दिया है, तो निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स ने लास्ट 5 और 10 सालों में 21-21% के CAGR से रिटर्न दिए है, मतलब 21% के CAGR से रिटर्न दिए हैं लास्ट 5 और 10 सालों में। और वहीं निफ्टी 50 ने लास्ट 5 और 10 सालों में 18% और 16% के CAGR से रिटर्न दिए हैं। तो फर्क आपको साफ नजर आ रहा है कि निफ्टी मिड कैप 150 का रिटर्न निफ्टी 50 से ज्यादा है, क्योंकि MidcapStocks में ग्रोथ के चांसेस ज्यादा होते हैं और लार्ज कैप स्टॉक्स में ग्रोथ के चांसेस थोड़े से कम होते हैं। और आपको जानकारी के लिए एक और बात बता दूं, अगर आपने 1 लाख रुपए 2013 के अंदर निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स में इन्वेस्ट किए होते तो वो 1 लाख आज की तारीख में 6.73 लाख रुपए हो जाते, करीबन 6.7 गुना जैसा रिटर्न। तो लास्ट 10 सालों में 21% की CAGR से रिटर्न दिए हैं। अब आप कहेंगे कि Index Fund ही क्यों? अब निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स में क्या होगा कि पूरे 150 MidcapStocks होंगे और ये MidcapStocks इंडेक्स में जो होते हैं वो फिक्स रहते हैं और इसके अंदर कोई फंड मैनेजर की भी जरूरत नहीं पड़ती है। और जो स्टॉक कम परफॉर्मेंस करते हैं वो इंडेक्स से बाहर हो जाते हैं और अच्छे स्टॉक्स इंडेक्स में शामिल किए जाते हैं। और इसके अलावा इंडेक्स जैसा परफॉर्मेंस करता है वैसे ही हमें रिटर्न देखने को मिलते हैं हमारे फंड के अंदर। उसके अलावा बढ़िया रिटर्न्स के साथ साथ हमें टैक्स बेनिफिट्स भी मिल जाते हैं। Tax benefits under section 80C on the premium paid.
And maturity will be tax free under section ten ten D for annual premium up to 2.5 lakhs. और उसके अलावा Bajaj Allianz का जो सॉल्वेंसी रेशियो है 581% का है, जो कि IRDAI mandate 150% से कहीं ज्यादा है। तो मतलब कंपनी फाइनेंशियली स्टेबल है। और ये अभी जो फंड अपने अंडर में मैनेज करती है नब्बे हजार पांच सौ चौरासी करोड़ रुपए का। और इसने मई 2023 में एक स्मॉल कैप फंड भी लॉन्च किया था जो अब तक ब्लॉकबस्टर 29% के रिटर्न दे चुका है। तो इस NFO में इन्वेस्ट करने के लिए 28 तारीख लास्ट डेट है, सिर्फ 4 से 5 दिन ही बचे हैं, ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। अगर आप इस NFO में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, इसके बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो Policybazaar की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड करवा दी है, वहां पर जाकर आप इसकी जानकारी भी ले सकते हैं और इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। तो 15 से लेकर 28 नवंबर तक ये ओपन रहेगा। इस फंड का नाम है Bajaj Allianz life mid cap index fund और इसकी स्टार्टिंग एनएवी है 10 रुपए और इसका बेंचमार्क इंडेक्स है निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स। यहाँ पर आप as low as two thousand rupees per month से भी स्टार्ट कर सकते हो। तो देर किस बात की है, Policybazaar की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड करवा दी है, वहां पर जाकर आप इसकी जानकारी और इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस देख सकते हैं। और भी कोई क्वेरी हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।